नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारी हरियाणा पुलिस कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर एग्जाम को ध्यान में रखते हुए एग्रीकल्चर साइंस और एनिमल हस्बेंड्री की जो सीरीज चली हुई है उसकी ये फिफ्थ वीडियो है। पहली चार वीडियो को देखने के लिए मैंने इस एक प्लेलिस्ट बना दी है और उस प्लेलिस्ट का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया। फिफ्थ वीडियो है, जब तक आपका एग्जाम नहीं होता तब तक ये जो सीरीज़ है कंटिन्यू रहेगी और क्वेश्चन मैं वही करा रहा हूँ जो पुराने किसी न किसी एग्जाम में आए हैं, चाहे तो वो किसी स्टेट पीसीएस में आए हैं, एचसीएस में आई हैं, आईएएस में आए हैं, कोई गवर्नमेंट जॉब आपकी स्टेट की या सेंटर की, वहाँ पर जो एग्रीकल्चर साइंस और एनिमल हस्बेंड्री क्वेश्चन आए हैं वहीं से क्वेश्चन उठाएँ। तो आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है, रोज़मर्रा के इस्तेमाल में लाए जाने वाले निम्न में से कौन से पौधे का फल भाग है? रोज़मर्रा के इस्तेमाल में लाए जाने वाले निम्न में से कौन पौधे का फल भाग है? तो जो सौंफ है, सौंफ आप सभी के घर में लगभग यूज होता है, देख, देखा भी आप सभी ने। तो सौंफ क्या है? पौधे के फल का भाग है, पौधे का फल भाग है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कनोला मानव उपयोग के लिए उगाई गई विशिष्ट प्रकार की तिलहन सरसों की किस्म को निर्दिष्ट करता है। इन किस्मों की प्रमुखता या प्रमुख विशेषता यह है कि इनके तेल में एरुसिक अम्ल की बहु अल्प मात्रा पाई जाती है। जो कनोला मानव उपयोग के लिए उगाई गई विशिष्ट प्रकार की तिलहन सरसों की किस्म है, उनकी विशेषता यह है कि इनके तेल में एरुसिक अम्ल की बहुत अल्प यानी कि थोड़ी मात्रा पाई जाती है। लहसुन के विशिष्ट गंध का क्या कारण है? लहसुन भी आप सभी घर में नॉर्मली यूज़ करते हैं और लहसुन के अंदर जो एक विशिष्ट गंध आती है, ये छत्तीसगढ़ जो पीसीएस है उसमें एक क्वेश्चन आया हुआ है। तो लहसुन में विशिष्ट गंध का क्या कारण है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर होगा, इसका सही आंसर होगा जी सल्फर यौगिक। आगे बढ़ते हैं, कौन सा वनस्पति तेल हृदय रोगियों के लिए उपयुक्त है? ये जो क्वेश्चन आपका एमपीपीसीएस में आया हुआ है। तो जो हृदय से जुड़े हुए रोगी उनके लिए सूरजमुखी का तेल है वो उपयुक्त है, बहुत सही माना जाता है। मूंगफली का तेल है, सरसों का तेल है, सोयाबीन का तेल है। डॉक्टर सजेस्ट करते हैं कि जो हार्ट पेशेंट है उनको ये तेल नहीं दिया जाए, उनको सूरजमुखी का तेल जो है दिया जाए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी भी अफ्रीकी देश में चाय बागान नहीं है, ठीक है, कारण इसके बताने, चाय के पौधे को उच्च ह्यूमस युक्त उर्वरक उर्वरक जो मृदा उसकी आवश्यकता होती है। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी ए गलत है, परंतु आर सही है, ठीक है। तो इसमें ये क्या है, चाय के पौधे को उच्च ह्यूमस युक्त उर्वरक मृदा की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, थर्टी थ्री क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक पोषक क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा एक, निम्नलिखित में से कौन सा एक पोषक कैल्शियम का एक अच्छा स्रोत नहीं है? तो चावल जो है पोषणिक कैल्शियम का एक अच्छा स्रोत नहीं है। इसके अलावा रागी है, मलाई उतारा हुआ दूध है, अंडा है, ये कैल्शियम के बहुत अच्छे स्रोत माने जाते हैं। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन से फल में एस्कॉर्बिक एसिड की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है? तो एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी, तो विटामिन सी यानी कि आंवला, ठीक है, आंवले के अंदर जो है विटामिन सी जो है प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। सर्वाधिक विटामिन ए किसमें पाया जाता है? पके हुए आम के फल में जो है सर्वाधिक विटामिन ए पाया जाता है। ये यूपीपीसीएस मेन में आया हुआ है, एस्कॉर्बिक एसिड वाला यूपीपीसीएस में आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न अधोभूमि उत्पादित सब्जियों में कौन सी एक रूपांतरित जड़ है? तो शकरकंद जो है एक रूपांतरित जड़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस फसल का विश्व में सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है? तो आलू का जो है विश्व में सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। तो फ्रेंड्स कम से कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराने का मेरा टारगेट रहता है। बीच में कुछ पीडीएफ सही नहीं बनी हुई है, जिस वजह से शायद आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो रही होगी, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस सब्जी में सर्वाधिक कैल्शियम तत्व पाया जाता है? तो जो मेथी है ना, उसमें सर्वाधिक कैल्शियम तत्व पाया जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, सह स्वरूप को प्रभावित करने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण पहलू क्या है? सह स्वरूप को प्रभावित करने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण पहलू भौगोलिक सोच विचार है। भारत में किसके आने से यहाँ मक्के की फसल आई? तो जो पुर्तगाली है ना जी, वो भारत के अंदर मक्के की फसल लेकर आए थे। पके हुए अंगूरों में क्या होता है? पके हुए अंगूरों में क्या होता है? ग्लूकोज होता है। अधिकांश फलों में फ्रक्टोज पाया जाता है, लेकिन अंगूर में ग्लूकोज पाया जाता है। क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि आप सभी जानते हैं फलों में फ्रक्टोज पाया जाता है, ठीक है, सुक्रोज गन्ने में पाया जाता है और ग्लूकोज अंगूर में पाया जाता है। रोज सेंटेड, रोज सेंटेड प्रजाति किस फसल से संबंधित है? लीची। सुपरस्टार प्रजाति किसकी है? गुलाब की। रोज सेंटेड जो प्रजाति है आपकी वो लीची की है और सुपरस्टार जो प्रजाति वो गुलाब की है। अल्फा अल्फा क्या है? अल्फा अल्फा ये भी एक प्रजाति है, घास की प्रजाति है, अमेरिका के अंदर पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्ग किलोमीटर में कितने हेक्टेयर होते हैं? एक वर्ग किलोमीटर में सौ हेक्टेयर होते हैं और एक हेक्टेयर ढाई एकड़ का होता है। इस प्रकार से एक वर्ग किलोमीटर में hundred multiply by two point five तो लगभग दो सौ पचास एकड़ या किले मैं देसी भाषा में कहूँ तो हो सकता है। तो ये इस प्रकार के क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में, ध्यान रखें आप। सेब की सुगंध मुख्यतः निम्नलिखित में से किस एक के कारण है? सेब में क्या पाया जाता है? सेब में मैलिक अम्ल या मैलिक एसिड सेब के अंदर पाया जाता है। छिली हुई सब्जियों को धोने से क्या निकल जाता है? विटामिन सी निकल जाता है। बहुत ही अच्छे बेसिक क्वेश्चन भी अच्छे भी हैं, सभी आए हुए हैं, तो ध्यान रखें। छिली हुई सब्जियों को धोने से विटामिन सी निकल जाता है। मक्के की खेती की जा सकती है, ये क्वेश्चन मैंने कल की वीडियो में आपसे पूछा था, आज ही आंसर मैं दे रहा हूँ। मक्के की जो खेती है ना वो वर्ष भर की जा सकती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है वो भी देख लेते हैं।
भारत में जूट का सर्वाधिक क्षेत्रफल है। भारत में जूट का सर्वाधिक क्षेत्र, देखिए पश्चिम बंगाल के अंदर जो जूट है ना भारत में, वो सबसे ज़्यादा उत्पादन किया जाता है, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ चावल की, चावल भी जो है भारत में पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा जो है उगाया जाता है या बोया जाता है। और हरियाणा के अंदर धान का कटोरा करनाल को कहा जाता है। भारतीय कृषि में निम्न उत्पादकता, लो प्रोडक्टिविटी का मुख्य कारण क्या है? उपरोक्त सभी। एक तो क्या है भाई, ज़रूरत से ज़्यादा या फिर बहुत ज़्यादा लोगों का जो है कृषि पर डिपेंड होना, आश्रित होना। जोत जो है हमारी वो बहुत छोटी छोटी हो चली है, जनसंख्या वृद्धि ज़्यादा हो चुकी है। उत्पादन की तकनीकें भी हमारी जो अदर कंट्री के मुकाबले काफ़ी पिछड़ी हुई हैं। अगला क्वेश्चन, भारतीय कृषि में निम्न, ये हो गया हमारा महाधान सुपर राइस विकसित किया है। महाधान सुपर राइस ये चावल की एक किस्म है, यूपीपीसीएस में आया हुआ है। ये किसने विकसित किया है? ये जी एस खुश ने किया है। किसने किया? जी एस खुश ने। व्याख्या, महाधान सुपर राइस का विकास फिलीपींस स्थित अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान के मुख्य प्रजनक जी एस खुश द्वारा किया गया था। इन्होंने उन्नीस सौ नवासी में महाधान पर अनुसंधान कार्य प्रारंभ किए थे। चावल की खेती के लिए आदर्श जलवायु आप सभी जानते हैं, आप सभी के आसपास जो चावल की खेती होती है तो 100 सेंटीमीटर से ज़्यादा तो वर्षा होनी चाहिए और टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, साओ पोलो किस उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? साओ पोलो एक जगह का नाम है, कहवा के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यदि खाद्यान्नों को सुरक्षित संग्रहित सुनिश्चित करना हो तो कटाई के समय उनकी या उसकी आर्द्रता अंश कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए? ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है तो 12% इसका सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, टमाटर के केचप में प्रयोग होने वाले रसायन का नाम क्या है? टमाटर का केचप नॉर्मली आप सभी अपने घर में जो यूज करते हैं तो उसमें जो रसायन है वो कौन सा यूज होता है? सोडियम बेंजोइट। कौन सा होता है? सोडियम बेंजोइट जो है टमाटर के केचप में यूज होता है। और जो लहसुन है उसमें जो एक विशिष्ट गंध होती है उसमें क्या पाया जाता है? वो सल्फर यौगिक के कारण होती है। F A O food and agriculture organisation, खाद्य एवं कृषि संगठन, ये 1945 में इसकी स्थापना हुई और रोम के अंदर जो इसका हेडक्वार्टर है ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, फल तथा सब्जी प्रसंस्करण उद्योग की स्थापना कब हुई? 1 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को हुई। भारत का कौन सा राज्य फलों का सर्वाधिक उत्पादन करता है? तो फलों का सर्वाधिक उत्पादन भारत का आंध्र प्रदेश राजा कर, राज्य जो है करता है। सेब के फलों का हल्का लाल रंग किस पिगमेंट के कारण होता है? तो सेब के फलों का जो हल्का लाल रंग होता है वो एंथोसाइन, एंथोसाइनिन के कारण होता है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन आज का, विश्व में कौन सा देश फलों का अधिकतम उत्पादन करता है? देखिए फल सबसे ज़्यादा विश्व में चीन के अंदर, लेकिन भारत के अंदर राज्य पूछ लिया जाए तो आंध्र प्रदेश के अंदर। तो फ्रेंड्स ये फिफ्थ वीडियो थी, I hope video अच्छी लगी होगी। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।